हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel candid math antics में। आज हम एजुकेशन में एक नया टॉपिक लाए हैं, मध्यप्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट जीके, और हर टॉपिक पर ऐसे ही हम आप तक पहुंचाएंगे दोस्तों। तो आज है मध्यप्रदेश जीके में कि मध्यप्रदेश में प्रमुख पर्यटन स्थल कौन-कौन से हैं और कैसे-कैसे हैं, उनकी कंडीशन क्या है और उनमें कितने लोग और कौन-कौन सा स्थान है, कौन-कौन सा दुर्ग या मकबरा कैसे बनाए, ये सारी चीजों की जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे। तो दोस्तों चलते हैं, इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके वर्ग तीन और एसएससी, रेलवे और बहुत सारी एमपी ऑनलाइन एग्जाम जो होते हैं उससे क्वेश्चन मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, मध्यप्रदेश में प्रमुख पर्यटन स्थल में पहला क्वेश्चन है कि सांदीपनी आश्रम कहां पर है? सांदीपनी आश्रम कहां पर है? यह है उज्जैन, इंदौर, ओंकारेश्वर और महेश्वर। तो जो जी दोस्तों, सांदीपनी आश्रम जो है तो उज्जैन में है, जहां पर कृष्ण ने शिक्षा प्राप्त की थी। उज्जैन में है, इंदौर में नहीं है, ना तो ओंकारेश्वर यहां पर नहीं। ओंकारेश्वर में जितने भी शंकर हैं, शंकर जी की मूर्ति है, वो सभी ए ओंकारेश्वर में ही होती है। वहां पर एक मंदिर है। तो यहां पर क्वेश्चन क्या है, सांदीपनी आश्रम उज्जैन में है। इसके बाद कहता है कि तानसेन का मकबरा कहां स्थित है? तो तानसेन का मकबरा है आपका ग्वालियर में। यहां होगा, ग्वालियर में होगा, मैहर में नहीं है, जबलपुर में नहीं है और काबुल में भी नहीं है, ग्वालियर में होगा। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है? थर्ड क्वेश्चन कहता है कि शिवपुरी में किस वंश के दो व्यक्तियों की समाधियां हैं? शिवपुरी में किस वंश के दो व्यक्तियों की समाधियां हैं? तो दोस्तों पहला है सिंधिया, होलकर, परमार और गोंडवंश। तो गोंडवंश में होलकर तो होगा नहीं, परमार भी नहीं है। शिवपुरी में सिंधिया की, सिंधिया ही ऐसे हैं जिनकी वंश की समाधियां हैं, सिंधिया। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्थ, मध्यप्रदेश में बावन गजा क्यों प्रसिद्ध है? मध्यप्रदेश में बावन गजा क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि वहां पर आदिनाथ की मूर्तियां होती हैं, पहला। दूसरा है भव्य मंदिरों के लिए, तीसरा है बावन किलों के लिए, क्या, और चौथा है सभी। तो भव्य मंदिरों के लिए प्रसिद्ध नहीं है, बावन किलों के लिए नहीं, आदिनाथ की मूर्ति है इसीलिए वो मध्यप्रदेश में बावन गजा प्रसिद्ध है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, पीताम्बरा पीठ कहाँ स्थित है? पीताम्बरा पीठ कहाँ स्थित है? बैतूल में, सोनकच्छ में, दतिया में, इंदौर में। तो पीताम्बरा पीठ दतिया में स्थित है। और छठवां क्वेश्चन कहता है बराह मिहिर, ये एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बराह मिहिर वैधशाला डोंगला महीपुर जिला उज्जैन में स्थित है। अगर क्वेश्चन आता है बराह मिहिर वैधशाला कहाँ है, तो वो डोंगला महीपुर जिला उज्जैन में आता है, यानी उज्जैन में ही है। और सातवां क्वेश्चन है मध्यप्रदेश के किस पर्यटक स्थल की खोज कैप्टन वार्डन ने की थी? तो दोस्तों इसमें पचमढ़ी है पहला ऑप्शन, और दूसरा है मांडू है, तीसरा भेड़ाघाट और चौथा अमरकंटक। तो इसमें कैप्टन वार्डन ने पचमढ़ी की खोज की थी। पचमढ़ी एक ऐसा पर्यटक स्थल है जहां सबसे ज्यादा पानी भी यहां पर बरसता है। यहीं पर ये इसकी खोज कैप्टन वार्डन ने ही की थी। इसके बाद है मध्यप्रदेश में सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? सूर्य मंदिर तो मध्यप्रदेश में मघकेड़ा, चौरागढ़ और धुबेला, न, नर, नखर, नरवर। तो इसमें पहला क्या होगा? मघकेड़ा, यहां पर सूर्य मंदिर स्थित है। इसके बाद है दोस्तों रानी की समाधि कहाँ है? तो रानी की समाधि दतिया में, ग्वालियर में, झांसी में, शिवपुरी में। तो कहाँ होगी? ग्वालियर में। कहाँ होगी दोस्तों? ग्वालियर में। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, भरहुत स्तूप की खोज किसने की थी? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि ये आने की कई बार क्वेश्चन आ चुका है। भरहुत स्तूप की खोज किसने की? कार्निंघम, साहनी, जॉन मार्शल, श्री वाकणकर। तो इसमें कार्निंघम, कार्निंघम ने ही भरहुत की स्तूप की खोज की थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ कहाँ है? हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ कहाँ है? तो हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ उज्जैन, विदिशा, सांची, बुरहानपुर। तो हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ कहाँ है दोस्तों? विदिशा में है। कहाँ पर है? विदिशा में है। उज्जैन का प्राचीन नाम महिष्मती, दसपुर, अवंती, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सी नंबर का उत्तर सही होगा दोस्तों, अवंती, अवंतिका। और थर्टीन है, ग्वालियर का दुर्ग निम्न में से किसने बनाया? ग्वालियर का दुर्ग निम्न में से किसने बनाया? सूरज सेन, महिपाल, मान सिंह, कोई नहीं। तो इसमें क्या होगा? सूरज सेन होगा। ग्वालियर का दुर्ग सूरज सेन ने ही बनाया था।
नेक्स्ट है, चंदेरी के किले का निर्माण किसने करवाया था? चंदेरी के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो पहला है कीर्तिपाल, दूसरा है अजयपाल, तीसरा है सूरज सेन, चौथा है वीर सिंह जूदेव। तो इसमें कौन सा आंसर होगा? कीर्तिपाल होगा। इसे क्या होगा दोस्तों? कीर्तिपाल। Madhyapradesh की होलकर राज की स्थापना कब की गई? तो मध्यप्रदेश की होलकर राज की स्थापना इसमें आपका 1727 में की गई है। सोलह में नहीं हुआ, सत्रह में भी, सत्रह सत्रह में की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रानी दुर्गावती संग्रहालय कहाँ स्थित है? जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला है मंडला में, रामगढ़ है, कटनी है, जबलपुर है। तो इसका इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर डी, जबलपुर होगा। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर क्या होगा? जबलपुर होगा। और इसके, इससे भी रिलेटेड आपको, यदि हमारे चैनल में आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि इसी से बेल आइकन को जरूर प्रेस करना भूले ना, ताकि आपको नई नोटिफिकेशन हमारी वीडियो को मिल जाए। और इससे रिलेटिव और भी काफी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से रिलेटेड।
स्वागत है हमारे YouTube चैनल कैंडिड मैथ्स में। दोस्तों, आप हमारे चैनल को लाइक करें।